क्लास 10th science में उदासीनीकरण अभिक्रिया या न्यूट्रलाइजेशन जो रिएक्शन होती है वो बहुत महत्वपूर्ण है अम्ल क्षारक एवं लवण वाले चैप्टर में। तो उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है? जब हम कोई आ, किसी अम्लीय विलयन में जब हम किसी क्षारकीय विलयन को मिलाते हैं, मतलब हमारे पास में कोई अम्लीय विलयन हो और उसमें हम किसको मिलाएँ, क्षारकीय विलयन को मिलाएँ, तो वे एक दूसरे के प्रभाव को उदासीन कर देते हैं। मतलब जब किसी भी अम्ल में क्षारक को, अम्ल के विलयन में क्षारक के विलयन को उचित मात्रा में मिला दें तो जो विलयन की प्रकृति होती है वो न तो अम्लीय रहेगी और न ही क्षारकीय। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि अम्ल तथा क्षारक दोनों की प्रकृति क्या हो जाएगी, लुप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार बना विलयन न तो अम्लीय होगा और न ही क्षारकीय। तो ये क्रिया जो है उदासीनीकरण कहलाएगी, जिसमें नया पदार्थ जो बनता है वो लवण कहलाता है। तो किसी भी अम्ल और क्षारक के बीच में होने वाली अभिक्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। जैसे हमने यहाँ हाइड्रोक्लोरिक acid लिया है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है और ये सोडियम हाइड्रोक्साइड क्षारक है और इनके हमने जलीय विलयन लिए हैं। तो ये जब हम इनको लेते हैं और इनकी रिएक्शन करवाते हैं तो देखिए क्या होगा, अम्ल और क्षारक मिलकर लवण और पानी बनाते हैं, तो ये क्रिया कहलाती है उदासीनीकरण की क्रिया। और इस प्रक्रम में ऊष्मा मुक्त होती है या निर्मुक्त होती है, तो इसलिए ये जो अभिक्रिया है इसको हम कहेंगे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो ये ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया के उदाहरण में भी हम इसको लिख सकते हैं। तो देखिए ये रिएक्शन हुई, देखिए फिर से देखिएगा कैसे हुआ ये। ये HCl अम्ल और ये NaOH क्षार, इनके जलीय विलयन है। अब देखिए जो रिएक्शन होगी वो देखिएगा कि यहाँ से ये Na और यहाँ से ये Cl, तो देखिए ये इस तरह से रिएक्शन होगी। देखिएगा आप, ये सोडियम और ये क्लोरीन, तो ये बना आपका सोडियम क्लोराइड, ये आपका लवण हो गया। और ये H और OH मिलकर आपका ये यहाँ से आपको ये H और ये OH, तो इस तरह से ये मिलकर बनाएंगे जल। तो जो उदासीनीकरण की क्रिया है उसमें HCl का जलीय विलयन और NaOH का जलीय विलयन, मतलब अम्ल और क्षारक के विलयन लिए हमने, और इनको जब हम उचित मात्रा में मिलाते हैं तो फिर ये उदासीनीकरण की अभिक्रिया हो जाती है और इस अभिक्रिया में कुछ ऊष्मा भी मुक्त होती है और ये लवण बनता है, या सोडियम क्लोराइड लवण है और जल का निर्माण होता है। तो हाइड्रोक्लोरिक acid और सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो ये अम्ल और ये क्षार, क्षारक, ये प्रबल अम्ल है और प्रबल क्षारक है, इन दोनों की क्रिया से ये बना है आपका लवण और जल। लवण में हमने क्या बनाया है? सोडियम क्लोराइड बना है और जल जो है हमें प्राप्त हुआ है। तो ये क्रिया कहलाएगी उदासीनीकरण की क्रिया। तो परिभाषा के रूप में आप लिखेंगे कि अम्ल और क्षारक के बीच परस्पर अभिक्रिया के फलस्वरूप लवण तथा जल बनते हैं और यह अभिक्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। तो अम्ल तथा क्षारक के विलयन के बीच में यह अभिक्रिया हुई और लवण और जल बने, तो हम कहेंगे ये कौन सी अभिक्रिया हुई? उदासीनीकरण की अभिक्रिया हुई है। और इस अभिक्रिया में लवण और जल बनने की इस अभिक्रिया में ऊष्मा निर्मुक्त होती है। ये ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का भी उदाहरण है। इसी में हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि कौन-कौन से अम्ल प्रबल होते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि जो मिनरल एसिड्स होते हैं वे सारे प्रबल अम्ल होते हैं, जैसे S C L, H two S O four, H N O three, ये मिनरल acid है। ऑब्जेक्टिव में भी आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि तीन मिनरल acid है, ये S C L, H two S O four और एच एन ओ थ्री। और दुर्बल अम्ल वे होते हैं जो हमें प्राकृतिक स्रोतों से जो हमारे अम्ल मिलते हैं वो दुर्बल अम्ल होते हैं, जैसे acetic acid, citric acid, tartaric acid, ये हमारे कौन से अम्ल है? दुर्बल अम्ल है। और साथ ही क्षार में सोडियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड प्रबल क्षार है, इनको आप याद रखिएगा दोनों को। और इसके अलावा आप याद रखने के लिए इतना समझ लीजिए कि ये दोनों प्रबल क्षार हैं और बाकी हमारे बन जाएंगे दुर्बल क्षार, जिसमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड आ जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आ जाएगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड आ जाएगा, ये सब हमारे क्या बनेंगे? दुर्बल क्षार हो जाएंगे। तो इनको भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। और जो Neutralization है उसका दैनिक जीवन में जो सबसे बढ़िया बेस्ट एग्जाम्पल है वो ये है कि हमारे आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक acid होता है, ये भोजन के पाचन में हमारी मदद करता है, लेकिन आमाशय में अगर अम्ल की आवश्यकता से अधिक मात्रा हो जाए तो हमें अपच की स्थिति होती है, इसको अपाचन कहते हैं। तो ये बहुत कष्टकारी होता है अपाचन। तो ऐसे में हम लोग क्या करते हैं, एंटासिड लेते हैं, है ना। कोई भी एंटासिड लेंगे, मतलब आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड भी हो सकता है, वो क्षार के रूप में अगर हम लेंगे तो ये Neutralization हो जाएगा और इस तरह से वो हमारी जो आमाशय में जो अम्ल की आवश्यकता से अधिक मात्रा है वो न्यूट्रलाइज हो जाएगी और अपच की स्थिति से हमें मुक्ति मिलेगी। तो इस तरीके से ये Neutralization की रिएक्शन होती है। कई बार आपने देखा होगा कि मिट्टी अम्लीय होती है तो उसको उसमें क्षारक मिलाते हैं, क्षारकीय होती है तो उसमें अम्ल मिलाते हैं और न्यूट्रलाइज करते हैं उसको, ताकि उसमें अम्ल या क्षार की मात्रा बहुत अधिक मात्रा में आ, नहीं हो जाए। क्योंकि अगर मृदा अत्यधिक अम्लीय है तो भी तकलीफ देह है और अत्यधिक क्षारीय है तो भी तकलीफ देह है। तो अत्यधिक अम्लीय होती है तो उसमें हम आ, बिना बुझा चूना जिसको हम कहते हैं मिला दें, या बुझा हुआ चीना चूना भी मिला सकते हैं। और मृदा क्षारकीय है तो उसमें जैव पदार्थ हम मिलाते हैं तो वो उसकी क्षारकीय प्रकृति को उदासीन कर देते हैं। और अगर चींटी का डंक जैसे काटता है तो हमें पता है कि नेटल के डंक में जो acid होता है, है ना, अब मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, मैंने पहले बताया हुआ है कि इसमें कौन सा acid होता है। तो नेटल में और चींटी के डंक में एक ही तरह का acid होता है, फार्मिक acid, है ना। तो इसमें फिर हम क्या करेंगे कि इस डंक के प्रभाव को हम क्या करेंगे कि नमीयुक्त खाने वाले सोडे से न्यूट्रलाइज कर देंगे। तो नमीयुक्त खाने वाला सोडा जैसे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट NaHCO3 है ना, खाने का सोडा जिसको हम कहते हैं, तो वो अगर रगड़ देंगे तो वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा। तो ये है हमारी उदासीनीकरण अभिक्रिया। धन्यवाद।